फाइनली OnePlus ने अपना much awaited smartphone OnePlus Nord 3 को ऑफिशियली इंडिया में लॉन्च कर दिया है और इस फोन की प्राइस रखी गई है थर्टी फोर थाउजेंड। अब कंसीडरिंग प्राइस पॉइंट पर Vivo V27 इस टाइम पर मार्केट में काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, तो क्यों ना इन दोनों फ़ोन का एक क्विकली कंपैरिजन किया जाए, कौन सा फ़ोन किस डिपार्टमेंट में आगे है, like performance, design, display, camera. मुझे उम्मीद है अगर आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देख लोगे तो आपकी मोस्ट ऑफ कंफ्यूजन दूर हो जाएगी। फिर भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल बाकी रह जाता है ये वीडियो देखने के बाद, तो डेफिनेटली आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और एक चीज़, इस वीडियो में हमने जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों की ओर से कमेंट सेक्शन में पूछे गए थे उसका भी हमने रिप्लाई किया है। तो चलिए सो लेट्स बिगिन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है, अगर आपका एग्जिस्टिंग smartphone ठीक तरीके से चलता है तो आपको नया smartphone लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, फालतू में पैसे बर्बाद नहीं करने चाहिए। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी आखिरी फैसला आपका होगा। शुरुआत करते हैं सबसे पहले सवाल के साथ, दोनों में से कौन सा फोन सबसे ज्यादा प्रीमियम है? तो डेफिनेटली मेरे अकॉर्डिंग Vivo V27। इसके पीछे का रीजन ग्लास बैक, दूसरा reason colour changing back, matte finish design. जी हाँ, आप देख सकते हो इंडोर कंडीशन में ये फोन कैसा दिखता है। अब आउटडोर कंडीशन में ये फोन कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। मैट फिनिश होने की वजह से इस फोन में फिंगरप्रिंट स्मजेस देखने को नहीं मिलते, जो कि काफी अच्छी चीज है। जबकि OnePlus Nord 3 में front side as well rear side दोनों ही तरफ ग्लास बैक है और ग्लोसी design ऑफर की गई है, जो आप देख सकते हो। अब ये जो ग्लोसी design होती है उसमें फिंगरप्रिंट स्मजेस के निशान आ जाते हैं, तो वो दिखने में अच्छे नहीं लगते। तो ये चीज़ आपको Vivo V27 में देखने को नहीं मिलेगी, क्योंकि वहाँ पर मैट फिनिश है और यहाँ पर ग्लोसी design है। OnePlus Nord 3 भी लुक वाइज एक अच्छा फ़ोन है, लेकिन मुझे personally Vivo V27 look wise ज़्यादा अच्छा लगा, क्योंकि वहाँ पर मैट फिनिश ऑफर की गई है। बाकी ये जो लुक और design है वो एक सब्जेक्टिव चीज़ होती है जिसमें सबकी चॉइस डिफरेंट रह सकती है। आपको इन दोनों फ़ोन में से किस फ़ोन का लुक सबसे ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताइए। दूसरा सवाल, इन दोनों फ़ोन में से किस फ़ोन की Display ज़्यादा बेटर है फॉर मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस? तो डेफिनेटली यहाँ पर भी Vivo V27 because of curve display. दोनों ही फ़ोन में सेम 6.7 इंच की full H D plus super AMOLED display offer की गई है, लेकिन जो डिफरेंस है Vivo V27 में कर्व Display होने की वजह से इस फोन का मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस काफी अच्छा है, जबकि OnePlus Nord 3 में फ्लैट AMOLED display है। इसी के साथ दोनों ही फोन में 120 हर्ट्ज का refresh rate. दोनों ही फोन में in display fingerprint sensor offer किया गया है। Vivo V27 में आपको सिंगल स्पीकर देखने को मिलेंगे, जबकि OnePlus Nord 3 में डुअल स्टीरियो स्पीकर देखने को मिलेंगे। इसी के साथ OnePlus Nord 3 में अलर्ट स्लाइडर, जो OnePlus की शान मानी जाती है, तो ये चीज़ आपको OnePlus Nord 3 में देखने को मिल जाएगी। इसी के साथ I R blaster sensor भी OnePlus Nord 3 में ऑफर किया गया है।
जबकि ये दोनों चीजें यानी कि I R blaster sensor और अलर्ट स्लाइडर Vivo V27 में नहीं है। नेक्स्ट, परफॉर्मेंस और हार्डकोर गेमिंग के लिए इन दोनों में से कौन सा फोन बेटर है, तो डेफिनेटली यहाँ पर भी OnePlus Nord 3 performance wise दोनों ही फोन में मेजर डिफरेंस है। OnePlus Nord 3 में आपको MediaTek Dimensity 9000 processor देखने को मिलेगा, जो कि 4 नैनोमीटर फिनफेट टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है और ये एक फ्लैगशिप प्रोसेसर है और इसका एंटुटू स्कोर 9 लाख से भी ऊपर है। जबकि दूसरी ओर Vivo V27 में MediaTek Dimensity 7200 processor offer किया गया है और ये प्रोसेसर भी 4 नैनोमीटर फिनफेट टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है और इसका एंटुटू स्कोर 6 लाख से भी ऊपर है। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं OnePlus Nord 3 performance wise कितना बेटर है। तो अगर आपकी प्रायोरिटी दोस्तों हार्डकोर गेमिंग की है या फिर हैवी टास्क परफॉर्म करना आपकी प्रायोरिटी है तो डेफिनेटली यहाँ पर OnePlus Nord 3 एक अच्छा ऑप्शन है। बाकी दोनों ही फोन एंड्रॉइड 13 पर रन करते हैं और कस्टमाइजेशन को लेकर आपको दोनों ही फोन में काफी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। कस्टमाइजेशन को लेकर दोनों ही फोन से आपको कोई भी शिकायत नहीं होगी। एक और चीज, OnePlus का जो ऑक्सीजन ओएस है वो मच बेटर है अगर इसे हम कंपेयर करते हैं Vivo के फन टच ओएस से। कैमरा सेक्शन की ओर नजर करें तो दोनों ही फोन के रियर साइड पर ट्रिपल कैमरा का सेटअप ऑफर किया गया है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा सेंसर दोनों ही फोन में ऑफर किया गया है with optical image stabilization, 8 megapixel का ultra wide angle lens and 2 megapixel का लेजेंडरी सेंसर। दोनों ही फोन की फोटो क्वालिटी और वीडियो क्वालिटी से आपको कोई भी निराशा नहीं होगी। दोनों ही फोन से आप 4K 60 FPS पर वीडियो को शूट कर सकते हैं। लेकिन जब बात आती है फ्रंट कैमरा की तो वहां पर Vivo V27 better है। 50 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है, जबकि OnePlus Nord 3 में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा है। Vivo V27 के फ्रंट कैमरा से आप 4K 30 FPS पर वीडियो को शूट कर सकते हैं, जबकि OnePlus Nord 3 के सेल्फी कैमरा से 1080p 30 FPS पर ही मैक्सिमम आप वीडियो को शूट कर पाओगे। सेल्फी कैमरा अगर आपकी प्रायोरिटी है तो डेफिनेटली Vivo V27 एक अच्छा ऑप्शन है। बैटरी कैपेसिटी की ओर नजर करें तो OnePlus Nord 3 में आपको 5000 mAh की बड़ी बैटरी ऑफर की गई है और 80 वॉट की फास्ट चार्जिंग, जबकि दूसरी ओर Vivo V27 में 4600 mAh की बैटरी ऑफर की गई है और 66 वॉट की फास्ट चार्जिंग। तो यहाँ पर battery capacity and charging speed दोनों ही चीजों में OnePlus Nord 3 आगे। OnePlus Nord 3 और Vivo V27 में कितने 5G बैंड का सपोर्ट है? OnePlus Nord 3 में 9 5G बैंड का सपोर्ट है और Vivo V27 में 6 5G बैंड का सपोर्ट है। ओवरऑल दोस्तों अगर आपको premium design, better performance, better camera, तो ये सारी चीजें अगर आपकी प्रायोरिटी हैं तो डेफिनेटली आप Vivo V27 को कंसीडर कर सकते हैं। OnePlus Nord 3 किन लोगों के लिए है? तो अगर आपको 5000 mAh की बड़ी बैटरी चाहिए, 80 वॉट की fast charging, dual stereo speaker, Oxygen OS का यूजर इंटरफेस या फिर OnePlus ब्रांड से आप कॉन्शियस हैं, हार्डकोर गेमिंग, तो ये चीजें आपकी प्रायोरिटी हैं तो डेफिनेटली आप OnePlus Nord 3 को कंसीडर कर सकते हैं। बाकी दोस्तों इन दोनों फोन को लेकर आपके क्या ओपिनियन है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइए, और अगर आपका कोई भी सवाल है या सुझाव है तो वो भी आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो जरूर से लाइक कीजिए और चैनल को बेल आइकॉन के साथ सब्सक्राइब भी कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे।
फैला दो इस वीडियो को जहां पे भी आपका मन करे। मैं आपका इंतजार करूंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and be safe.